गुड मॉर्निंग। ये तो दिख रहा होगा कि आपको ये मानव स्ट्रक्चर है, लेकिन आप ये कभी सोचे हैं कि हम कान से सुनते कैसे हैं, कौन सी क्रियाएं होती हैं जिसकी वजह से कान से सुन लेते हैं, या फिर कभी आपने ये सोचा है कि कौन-कौन सा एंजाइम मिलता है हमारे कान में, या फिर हमारे पसीने में, हमारी आँखों में, या फिर शरीर में कौन सा अंग कहाँ है, उसका काम क्या है। थोड़ा सा समझते हैं, बहुत सारी जानकारी यहाँ इकट्ठा करेंगे और इसके साथ साथ हम बाह्यस्रावी ग्रंथियों के बारे में अध्ययन करेंगे, जो कि क्वेश्चन बहुत पेपर में बनता है। बाह्यस्रावी ग्रंथियों का काम क्या होता है, कहाँ मिलती हैं, कैसे काम करती हैं, इसमें क्या क्या होता है और इनको किस नाम से जानते हैं। बहुत सारी जानकारी इसमें इकट्ठा करेंगे। आज शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अगर कुछ बताएं तो उससे पहले कि वो आपको ये पता होना चाहिए कि शरीर में कौन सा अंग कहाँ पर है। तो ये आपको ह्यूमन स्ट्रक्चर दिख रहा है, ऊपर का सिर है, ये सिरा वाला हिस्सा, ये गर्दन वाला हिस्सा है दिख रहा है आपको। और इधर आएंगे तो ये हाथ वाला हिस्सा है। इधर आएंगे ये जो दिख रहा है आपको, यही है पसलियाँ। मानव शरीर में चौबीस पसलियाँ होती हैं, जानते हो ना, बारह बारह के जोड़े में होती हैं, इधर से बारह और इधर से बारह। आपको ह्यूमन जब स्ट्रक्चर स्केलेटन पढ़ाया जाएगा, हड्डियाँ पढ़ाई जाएंगी तो होगी उस बताया जाएगा। और ये जिससे जुड़ी रहती है उसको बोलते हैं, ये सीने पे जो हड्डी होती है इसे बोलते हैं स्टर्नम। तो ये पसलियाँ किससे जुड़ती हैं, स्टर्नम से। इन्हीं पसलियों के अंदर वाले पार्ट में हमारा फेफड़ा स्थित है। जो हम सांस लेते हैं ना, तो फेफड़ा इसके अंदर है, मतलब ये सुरक्षित इसके अंदर रहता है हमारा फेफड़ा, और हम सांस लेते हैं तो उन्हीं कोशिकाओं में हवा जाता है, ठीक। और इन्हीं पसलियों के नीचे जस्ट यहाँ पर, एक मिनट, इन्हीं पसलियों के नीचे जस्ट यहाँ पर आपको मिलेगा हमारा हृदय, दिल जिसे बोलते हैं, हार्ट, जानते होंगे दिल। तो ये यहाँ मिलेगा, यहाँ थोड़ा सा बाएं, थोड़ा सा बाएं, लेकिन लगभग बीच में ही होता है, ठीक है। लोग अक्सर बोलते हैं कि दिल बाएं तरफ होता है, बाएं तरफ नहीं होता, बीच में होता है, उसे दोनों हिस्सा देखना होता है, वो किसी एक तरफ नहीं हो सकता ना, पूरे शरीर के साथ रहता है। तो लगभग बीच में ही रहता है, यहाँ पर मिलेगा, इसी के अंदर मिलेगा, मतलब कि बड़ी सुरक्षा में रखा गया, पसलियों के अंदर सुरक्षा। देखो भगवान ने कितना अच्छा बनाया है कि इतनी मोटी मोटी हड्डियां ऊपर कर दी, इसके अंदर फेफड़ा और दिल को सुरक्षित कर दिया। तो अब इसके नीचे आएंगे आप, जब इसके नीचे आओगे ना, तब आपको फेफड़े के नीचे से यहाँ मिलेगा यकृत, आमाशय, बड़ी आंत, छोटी आंत भरा पड़ा है। थोड़ा इधर देखिए, उसी का, इसी का ये वाला हिस्सा देखिए इसमें, और यहाँ पर देखिए ये पसलियों के नीचे आएंगे तो ये वाला पार्ट यकृत यहाँ से मिल जाएगा, और ये वाला पार्ट आमाशय, आमाशय ये आकर ये देख रहे हो छोटी आंत आई हुई है ऐसे, ये पूरा जो इकट्ठा हुई है केचुए जैसी, ये है छोटी आंत। और ये जो बड़ा मोटा केचुआ दिख रहा है ये वाला, ये है बड़ी आंत। थोड़ा मैं और ऊपर करता हूँ, देखिए ये भी समझ में आ रहा होगा कि ये यकृत है यहाँ पर, यहाँ पर, और ये इधर वाला आमाशय, वही इसी का इधर वाला भाग देखिए, ये आमाशय से ये आई छोटी आंत यहाँ पर, और यहाँ पर ऐसे यहाँ पूरा फैली हुई है, और उसके बाद ये आकर जोड़ेगी बड़ी आंत से, बड़ी आंत ऐसे आई हुई है यहाँ से, और यहाँ से बाहर निकाल देती है जो भोजन पचता नहीं है। वही चीज़ यहाँ भी दिखाया गया है, ये छोटी आंत पूरा भरी पड़ी है और ये बड़ी आंत ये घूम के आई ऐसे, और यहाँ से अपचित भोजन बाहर निकाल देता है। थोड़ा सा स्ट्रक्चर समझ में आ गया है ना।
अब समझ में आ गया तो आपके दिमाग में इतनी बातें होनी चाहिए। अमाशय, अगर यकृत इधर है तो अमाशय इधर होगा और अमाशय के जस्ट नीचे यहाँ पर अग्नाशय होगा। बात क्लियर है ना? स्ट्रक्चर दिमाग में होना चाहिए कहाँ पर क्या है। जैसे कि ये वाले पार्ट में फेफड़ा होगा, ठीक है, अभी जब बताए थे कि इस वाले पार्ट में फेफड़ा होगा और फेफड़े के यहीं नीचे दिल भी होगा, मतलब कि दिल एक अंदर गुफा में सुरक्षित रहता है। शरीर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है, अगर वो गया तो पूरा बॉडी गया, इसलिए उसका सुरक्षित होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए वो अंदर सुरक्षित रहता है। बात क्लियर है? अब आज की कुछ ग्रंथियों के बारे में देख लेते हैं। बाह्यस्रावी ग्रंथियाँ, कौन सी ग्रंथि देखेंगे? बाह्यस्रावी ग्रंथियाँ। पहले थोड़ा सा डेफिनेशन बता दें तब आपको समझ में आएगा। अगर ग्रंथियों की बात करें ना, ध्यान सुनिएगा, अगर ग्रंथियों की बात करें तो ग्रंथियां शरीर में जगह जगह छोटे छोटे थैले होते हैं, ठीक है। बॉडी में क्या होते हैं? छोटे छोटे थैले होते हैं। थैलों में क्या होता है? या तो एंजाइम्स होंगे या तो हार्मोन्स होंगे। ध्यान समझिएगा, कुछ भी रटना नहीं पड़ेगा, सब याद हो जाएगा। ध्यान सुनिएगा, ग्रंथियां क्या हैं? शरीर में जगह जगह छोटे छोटे थैले होते हैं, उनमें क्या होता है? या तो एंजाइम होगा या तो हार्मोन्स होगा। तो अब ग्रंथियों के दो भागों में बांटा गया, एक बोला जाता है बाह्यस्रावी ग्रंथियां और एक बोला जाता है अंतःस्रावी ग्रंथियां। बाह्यस्रावी ग्रंथियां और अंतःस्रावी ग्रंथियां। तो आज हम जिसकी बात करेंगे बाह्यस्रावी ग्रंथियां। पहले समझ लीजिए क्या है। बाह्यस्रावी ग्रंथियां वे होती हैं जो अपना एंजाइम अपनी ही नली के द्वारा जहाँ पहुँचाना है पहुँचाते हैं, मतलब कि वो किसी के ऊपर डिपेंड नहीं है। उनके पास जो भी पदार्थ बना होगा, उनकी ग्रंथि में थैले में जो कुछ इकट्ठा होगा, वो अगर किस शरीर के किसी दूसरे हिस्से में पहुंचाना चाहती हैं तो वो अपना एक नली बनाएंगी, उस नली के माध्यम से ले जाएंगी, मतलब कि वो अपनी गाड़ी से ले जाते हैं, कहने का मतलब ये है। लेकिन अंतःस्रावी ग्रंथियाँ क्या हैं? अंतःस्रावी ग्रंथियाँ के पास अपनी नली नहीं होती है। अगर उन उनके पास कोई हार्मोन्स है ना, मुख्यतः बाह्यस्रावी ग्रंथियों के पास एंजाइम होता है और अंतःस्रावी ग्रंथियों के पास हार्मोन्स होता है। तो अंतःस्रावी ग्रंथियां क्या करती हैं? अपने हार्मोन्स रक्त में डाल देती हैं, क्योंकि रक्त पूरे बॉडी में घूम रहा है नलियों के माध्यम से, धमनी सिरा तो नाम सुने होंगे ना, उनके माध्यम से घूम रहा है। तो ये क्या करती हैं? अपने हार्मोन्स को रक्त में डाल देंगी, रक्त पूरे शरीर में ले जाएगा अंतःस्रावी ग्रंथियां। और बाह्यस्रावी ग्रंथियां क्या करती हैं? वो अपना खुद से गाड़ी इकट्ठा कर लेती हैं, मतलब अपनी खुद की नली बनाए रखती हैं और अपनी नली के माध्यम से पूरे शरीर में जहाँ भी उसको पहुँचाना होता है पहुँचाती हैं। अंतर क्लियर है बाह्यस्रावी अंतःस्रावी ग्रंथि में। अब दूसरी बात कि कि हार्मोन्स और एंजाइम हैं क्या, तो ध्यान सुनिएगा, एंजाइम जो होते हैं किसी अभिक्रिया की क्रियाशीलता के लिए जिम्मेदार होते हैं। जैसे कोई क्रिया अपक्रिया होने वाली, जैसे मान लो भोजन का पचना एक अपक्रिया है ना, तो भोजन धीरे से पचेगा, जल्दी पच जाएगा, इन सब पे जिम्मेदारी किसकी होती है? एंजाइम्स की। किसकी होगी? एंजाइम की। और हार्मोन का काम क्या हो, क्या होता है? हार्मोन का काम होता है किसी अंग की क्रियाशीलता को, जैसे हंसना, रोना, उठ, ये तमाम चीज़ें, उठना बैठना, ये सारे जो अंग में जो क्रिया क्रियाएं होती हैं, आपकी बॉडी जो काम करती है, तो वो अंग की क्रियाशीलता के लिए जिम्मेदार होता है हार्मोन्स, ठीक है। और किसी अपक्रिया की, अपक्रिया मतलब आपके बॉडी में कोई काम हो रहा है, उसकी जिम्मेदारी कौन लेता है? एंजाइम्स। अंतर समझ में आ गया। दूसरी बात, बाह्यस्रावी ग्रंथियों में एंजाइम मुख्यतः हैं और अंतःस्रावी ग्रंथियों में हार्मोन्स मुख्यतः हैं। इसके अलावा बाह्यस्रावी ग्रंथियों के पास अपनी अपनी नलिकाएं हैं, वो जो भी एंजाइम भेजेंगी अपनी नलिकाओं से भेजेंगी, वो किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहती। जबकि अंतःस्रावी ग्रंथियों के पास अपनी नलिकाएं नहीं होती हैं, वो डिपेंड रहती हैं ब्लड वाली नलिकाओं के ऊपर। उनका अपना जो भी मैसेज होता है वो खून को दे देता है, वो कर लेता है, वो ले जाकर पहुंचा देता है। दो तरीके का जीवन होता है, जैसे आपको कोई सामान लाना है किसी मार्केट से, या तो आप खुद जाओ लेकर आओ, या फिर कोई जा रहा हो तो मंगवा लो। सिंपल सी बात है। आप खुद जाओगे लेकर आओगे मतलब अपनी गाड़ी से गए, आप अपनी गाड़ी लिए और गए लेकर चले आए, तो आप कैसे हो गए? आप बाह्यस्रावी हो गए, क्योंकि आपने किसी पे, आप किसी पे डिपेंड नहीं थे, आप गए लेकर चले आए। लेकिन आपने क्या किया, आपने क्या किया कि अपनी गाड़ी से नहीं गए, आप मार्केट बाहर निकले, ऑटो पकड़े या फिर बस पकड़े और गए और सामान लेकर चले आए। तो ये क्या हुआ, आप दूसरे के ऊपर डिपेंड थे, अपना मैसेज दूसरे के माध्यम से पहुंचाए, तो वो क्या हो गया, अंतःस्रावी। मतलब अंतःस्रावी ग्रंथियाँ दूसरे पे निर्भर रहती हैं और बाह्यस्रावी ग्रंथियाँ अपनी नलिकाएं होती हैं। ये पूछा जाता है, ध्यान रखना। बाह्यस्रावी ग्रंथियों के पास अपना डक्ट होता है, मतलब नलिकाएं होती हैं, अंतःस्रावी के पास नहीं होता है, याद रखना। अब हम कुछ बाह्यस्रावी ग्रंथियों के बारे में पढ़ेंगे। अगर बात करें कुछ बाह्यस्रावी ग्रंथियों के बारे में, तो एक ग्रंथि होती है, उसका नाम है सेरोमीन ग्रंथि। सुने हो आप? सेरोमीन, सेरोमीन ग्रंथि। सेरोमीन ग्रंथि का नाम सुने हो? दरअसल यह ग्रंथि हमारे कान में मिलती है। कहाँ मिलती है? इसीलिए ये कान का चित्र आपको दिखा रहे हैं, सेरोमीन ग्रंथि। आप इस नाम को याद रखना, पेपर में पूछा जाता है। तो सेरोमीन ग्रंथि हमारे कान में मिलेगी। इसका काम क्या होता है? ये यहाँ पर होती है, दिख रहा है यहाँ पर। सेरोमीन ग्रंथि का काम होता है कान में मोम बनाना। मोम जिसे गांव की भाषा में बोलते हैं खूंट, बोलते हैं ना, कान में खूंट पड़ गया, या फिर मोम बनाना। तो ये ग्रंथि एक्टिव नहीं रहती ज़्यादा, क्योंकि कान में इतनी गंदगी जाती ही नहीं। लेकिन जब हम ज़रूरत से ज़्यादा इसमें होता ना, कुछ लोग कान में चाबी डाल के या फिर लकड़ी डाल के यहाँ पर ऐसे ऐसे करते रहते हैं, तो क्या होता है, ये ग्रंथ ग्रंथि एक्टिवेट हो जाती है और क्या करती है, ज़रूरत से ज़्यादा मोम बनाने का काम करने लगती है। तो ज़रूरत से ज़्यादा मोम बनना भी कान के लिए सही नहीं है। इसलिए अगर कभी भी आप फालतू खड़े हो और हाथ में गाड़ी की चाबी हो तो कोशिश करो कान में कान में मत डालो, ठीक है, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर कान की प्रॉब्लम सामने आएगी तो फिर बड़ी प्रॉब्लम होगी। थोड़ा सा कान के बारे में बताता हूँ। ये वाला पार्ट आपको दिख रहा है, ये वाला हिस्सा एक तना हुआ पर्दा होता है, इसे ईयर ड्रम बोलते हैं। ये दिख रहा है ना, ध्यान से देखो, ये वाला कान के एकदम अंदर वाला हिस्सा है, ईयर ड्रम बोलते हैं, कान का पर्दा। सुने हो कान का पर्दा? जैसे आप ढोल नगाड़े पे देखते हो ना, चमड़े का पर्दा रहता है और यो डंडे से जब पीटते हैं तो कितना ढम ढम की आवाज़ आती है।
ऐसे ही कान में यहाँ पर्दा होता है, ये एकदम तना रहता है और इधर हड्डी लगी रहती है, इधर हड्डी से, हड्डियों से तना रहता है। और क्या होता है, जब कोई आवाज़ अंदर जाती है ना तो उसकी झंझनाहट ये महसूस करके अगल बगल की हड्डियों को देता है और हड्डियाँ आगे खिसकाती हैं और तंत्रिका आवेग के माध्यम से ये जाता है मस्तिष्क के पास, फिर मस्तिष्क उसको महसूस करता है। देखो पूरे बॉडी का एक ही मास्टर है मस्तिष्क, अगर वो किसी चीज़ को इग्नोर कर दिया, नहीं सुन रहा है, तो आपको कितना भी भेजते रहो नहीं समझ में आने वाला उसको। बात समझ में आया? तो ये ईयर ड्रम बोला जाता है, यहाँ कान का पर्दा होता है। इसके साथ साथ कुछ कान की विशेषताएं और बताते हैं। हमारे कान में, मतलब सबके कान में अर्धवृत्ताकार नलिकाएं होती हैं, ऐसे ऐसे। आप बहुत पहले सुने होंगे पहले, और क्वेश्चन भी बहुत बनता था, बनता है इस पर, थोड़ा सुन लीजिए। अर्धवृत्ताकार नलिकाएं होती हैं और होता क्या है कि बचपन से ही इन नलिकाओं में एक द्रव भर जाता है और उसी में वो जम जाता है। इन अर्धवृत्ताकार नलिकाओं में किस आधार पर जमता है? जिस आधार पर हम अपना बैलेंस बनाकर चलते हैं, बैठते हैं, उठते हैं। क्योंकि शुरू शुरू में जब हम बड़े हो रहे होते हैं जिस टाइम, तो उस टाइम हम खड़े होकर चल नहीं पाते, अपना बैलेंस नहीं बना पाते। बहुत दिनों की मेहनत के बाद कोई बच्चा बैठना सीखता है, बहुत दिनों की मेहनत के बाद कोई बच्चा चलना सीखता है। ये तो जानते हो ना, अचानक से कोई पैदा हो और <laughs> उठ के चलने तो लगेगा नहीं ना, उसको तो टाइम लगेगा ना सीखने में ये सब। तो इसी दौरान जब इस सब ये सब क्रियाएं हो रही होती हैं ना, तो यहाँ अर्धवृत्ताकार नलिकाएं होती हैं, इनमें एक द्रव भर के जम जाता है और वो इस आधार पे जमता है जिस आधार पर आपका बैलेंस बन रहा होता है। मतलब जिस आधार पे आप बैठते हो और बैलेंस बनाते हो, जिस आधार पर आप चलते हो बैलेंस बनाते हो ना, उसी आधार पर ये द्रव अंदर जम जाता है। इतनी बात क्लियर हो रही है? और इससे क्या पता चलता है कि हमारा बैलेंस कैसे बनेगा, उसी आधार पर द्रव बना हुआ है। अगर कभी भी इस द्रव में इधर उधर बदलाव हुआ तो आपका बैलेंस नहीं बन पाएगा और आप गिर जाओगे। ध्यान सुनो, जब कभी आपको कोई पकड़कर घुमा दे गोल गोल तेजी से, ऐसे गांव में तो बहुत घुमाते हैं ना लोग बच्चों को, अक्सर पकड़ के चारों, आप ही बाहर निकलो और तेज़ी से ऐसे गोल गोल घूमने लगो, चक्कर लगाने लगोगे, तो इससे क्या होगा जानते हो, बार बार गोल गोल घूमने से ना इसमें जो द्रव है वो भी इधर उधर घूम जाता है, थोड़ा सा हल्का सा डिस्टर्ब हो जाता है। जब हल्का सा डिस्टर्ब हो जाएगा ना, तो ये द्रव में जो डिस्टर्बेंस आया हुआ है, इसकी वजह से जब आप गोल गोल घूमते घूमते अचानक से रुक गए, अचानक से रुक गए, तो ये द्रव को स्थिर होने में टाइम लगेगा, क्योंकि ये भी हल्का सा हलचल में आ गया था, इसको स्थिर होने में टाइम लगेगा, क्योंकि ये बचपन से आप स्थिर था और आपका बैलेंस बनाता था, अचानक से आप गोल गोल घूमने लगे तो इसमें भी हलचल आ गई और अचानक से आप रुक गए, तो इसको स्थिर होने में टाइम लगेगा। और जब तक ये स्थिर नहीं होगा तब तक आप अचानक से रुक कर अपना बैलेंस नहीं बना सकते, और आपको आप अगर आधार कोई भी नहीं पकड़े तो आप गिर भी सकते हो।
महसूस तो किए होगे बचपन से ही, ठीक है। तो ये हमारा कान का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, ध्यान रखना। ये क्वेश्चन कई बार पेपर में आया है कि अचानक से घूमते हुए रुक जाने पर बैलेंस क्यों नहीं बन पाता, तो कान में भरा एक द्रव ही इसका निर्धारण करता है। इस चीज़ को याद रखना, ठीक है। हम तो आपको ग्रंथि बता रहे थे, ये तो वैसे बता दिया। कान के भी तीन हिस्से होते हैं, बाहरी हिस्सा जिसमें मोम बन जाता है, मध्य वाला हिस्सा जहाँ ईयर ड्रम होता है, जहाँ कान का पर्दा होता है, उसके बाद एक अंदरूनी हिस्सा होता है और वही ले जाता है तंत्रिका ऊतक के पास आपके तमाम जानकारी को। तंत्रिका ऊतक ले जाएगा, दिमाग को पहुंचाएगा, दिमाग उसे सुनेगा, समझेगा, उसको महसूस करेगा। ध्यान रखना, अगर दिमाग कहीं और बिजी है तो आप कितने भी अच्छी बातें भेजते रहो सुन सुनकर, दिमाग नहीं सुनने वाला, तो आपको सुनाई नहीं पड़ रहा है। बात क्लियर है? नहीं समझ में आया? ध्यान सुन सुनो। कभी क्या हुआ कि आप रेल की पटरी पर बैठे थे, ऐसे ही ऊब कर बैठे थे, और अचानक ही किसी खास का फ़ोन आ गया जिसे आप बहुत पसंद करते हो। होता ना, देखिए सबकी ज़िंदगी में कोई ना कोई होता है जिसे वो बहुत पसंद करता है। अब वो उसे पसंद करे कि ना करे अलग मैटर है। फ़ोन आया और आप पटरी पे बैठकर ही बात कर रहे हो, और बात करते करते आपका दिमाग उसके ख्वाबों में इतना अच्छा खो गया कि आपको कुछ और दिखाई नहीं दे रहा है, सुनाई नहीं पड़ रहा है। बस आप उसी के ख्वाब, मतलब उसी किसी की बात में इतने तल्लीन हो गए, सारा दिमाग उसी बात में फिक्स हो गया। और ऐसे में अब क्या होगा, उधर से ट्रेन आ रही है, बार बार वो आवाज़ दे रही है, उधर से हार्न दे रही है, लेकिन आपका दिमाग है कि वो तो बिजी है फ़ोन में। इधर वाले कान से आवाज़ गई दिमाग के पास कि ट्रेन आ रही है, आँख ने भी देखा कि ट्रेन आ रही है, लेकिन आँख ने भी संदेश भेजा दिमाग के पास, कान ने भी पूरा आवाज़ की संदेश भेजा दिमाग के पास कि ट्रेन आ रही, हट जाओ, लेकिन दिमाग इन दोनों को इग्नोर कर दिया क्योंकि वो किसी और के साथ बिजी था। और जब तक दिमाग इन दोनों की बात ग्रहण नहीं करेगा और आप उस, तो आप वहाँ से उठने वाले नहीं हो। मतलब ये है कि सब ये लोग अपना काम कितना भी अच्छा से करें, अगर दिमाग ने उसको इग्नोर कर दिया तो कोई मतलब नहीं निकलने वाला है। ऐसे में आप देखते हो अक्सर लोग बात करते करते ट्रेन की पटरी पर चले जाते हैं, लोगों का एक्सीडेंट हो जाता है। यही सब कारण होता है, दिमाग ने उस जानकारी को एक्सेप्ट ही नहीं किया, ठीक है। तो ये हमने बताया आपको कान के बारे में, सेरोमेन ग्रंथि है ये तमाम, जो इतनी जानकारी आपने इकट्ठा किया अभी। हम क्या पढ़ रहे थे? बाह्यस्रावी ग्रंथियाँ, ठीक है। हमने क्या पढ़ा? सेरोमेन ग्रंथि कहाँ मिलती है? कान में मिलती है। क्या बनाती है? मोम बनाती है, खोट बनाती है, कुछ भी कर लो। दूसरा हम पढ़ेंगे आँख से संबंधित। आँख में भी जो ग्रंथियाँ हैं वो भी सब बाह्यस्रावी ग्रंथियाँ हैं, एंजाइम्स निकलता है। तो सबसे पहले आँख में देखेंगे लैक्रिमल ग्रंथि, ये वाला पार्ट दिख रहा है आपको, ये है लैक्रिमल ग्रंथि। आँख में ऊपर वाले हिस्से मिलेंगे, यहाँ लिखा है ना, देखो लैक्रिमल Gland ये लिखा है, तो ये लैक्रिमल ग्रंथि है, आँख में ऊपर मिलती है। काम क्या होता है? आँख के ऊपर मिलती है और आँख में आंसू ये बड़ी बड़ी बूंदें भरने का काम करता है ना। जिसका लैक्रिमल ग्रंथ एक्टिवेट होना तो वो तो ज़बरदस्त लोगों को बेवकूफ़ बना सकता है। और आप तो जानते हो ना किसका लैक्रिमल ग्रंथि बहुत एक्टिवेट होता है, पता है आपको?
नहीं, आप गलत सोच रहे हो, मैं बता रहा हूँ। लैक्रिमल ग्रंथि एक्टिवेट होता है हमारे फिल्म इंडस्ट्री या फिर टेलीविज़न कलाकारों का, जो कुछ ना कुछ भी बात ना हो अचानक से रो देते हैं और बड़ी बड़ी बूंदें आंखों में आ जाती हैं, उनका एक्टिवेट होता है। उसके बाद अगर बात करें तो मेल फीमेल में जाएंगे तो सबसे ज़्यादा एक्टिवेट होता है लड़कियों में या फिर महिलाओं में। यो इतनी आसानी से रो देती हैं और इतना ढेर सारा आंसू निकाल देती हैं, लड़के तो सोचते रह जाते हैं कि पता नहीं कैसे रोती हैं। और दूसरी बात, जरा सा भी बनावट नहीं दिखता है, इतना अच्छे से रोती हैं कि सामने वाला बोलेगा भाई क्या चाहिए बोलो, चाहो तो जान ले लो मेरी। इतना ज़्यादा प्रभावित कर देती है इन ग्रंथियों इन ग्रंथियों से लोग एक दूसरे को। तो ये है लैक्रिमल ग्रंथि। क्या करती है? आंसू बनाने का काम करती हैं। आंखों में ये बड़ी बड़े आंसू आ जाते हैं ना, ये कौन लाती है? लैक्रिमल ग्रंथि। इसके बाद ये जो आंसू आता है ना, इसमें होता है एक एंजाइम। एंजाइम का नाम है लाइसोजाइम एंजाइम। लाइसोजाइम एंजाइम का काम क्या होता है? यह एंजाइम कीटाणुओं से सुरक्षा प्रदान करता है। लाइसोजाइम एंजाइम हर जगह मिलता है, यहाँ भी मिलता है, ध्यान रखिएगा। तो ये कहाँ मिलता है? आँखों में। आँखों में मतलब आंसुओं में लाइसोजाइम एंजाइम मिलता है, ठीक है। और इसी आँख में ही, आँख में अगर इधर से ढेर सारा पानी आ गया तो पानी को स्टोर करने वाला कोई होना चाहिए ना। तो ये लैक्रिमल ग्रंथि ने पानी भेजा ज़बरदस्त, पूरा आँख में पानी पानी भर गया। यहाँ पर किनारे, आँख में किनारे एक ग्रंथि होती है, उसको बोलते हैं पंक्टम। सुने हो आप? मैं आपको दिखाता हूँ। इधर देखिए, यहाँ लिखा है ये पंक्टम, लोअर पंक्टम, अपर पंक्टम, ऊपर नीचे दोनों जगह होता है। इसका काम क्या होता है सुन लीजिए। पंक्टम का काम क्या होता है, जब बड़ी बड़े आंसू की बूंदें इस आंख में भर जाती हैं तो कोई तो निकालने वाला होना चाहिए ना। तो पंक्टम क्या करता है, आंसू को स्टोर करता है। ये क्या करेगा, आंसू को स्टोर कर लेगा। जितना भी आपके आंख में आंसू बनेगा, जरूरत से ज़्यादा बनेगा तो ये इधर से बहना शुरू हो जाएगा। जानते हो बहुतों का, बच्चों में देखो खूब बहता है, ठीक है, तो इधर से बहना शुरू हो जाता है। और नहीं तो ये क्या करेगा, स्टोर करेगा और ये नलिकाएं लगी हैं, इसके माध्यम से भेजेगा नीचे। अब आपके दिमाग में आता होगा ये नलिकाएं कहाँ जाएंगी, तो ये नलिकाएं हमारी नाक से जुड़ी रहती हैं, ठीक है। ये क्या करता है, आंसू को स्टोर करके इस नलिका के माध्यम से यहाँ नाक में भेज देगा। यही कारण है ना, जब कोई रोता है तो नाक बहने लगती है। आप कभी रोए हो? आज तो संडे है ना, आज रो कर देखो, <laughs> आप रो कर देखो, देखो नाक बहती कि नहीं आपकी, द, एक दस्ती लेकर बैठिएगा। तो यही कारण है, जब ज़रूरत से ज़्यादा आँख में आंसू भर जाता है ना, तो ये इधर भेज दिया जाता है, इसी बहाने इसी बहाने निकल जाए, कम से कम इसी बहाने तो निकल जाए शरीर से। इसी बहाने नाक भी साफ हो जाती है और इसी बहाने आँख भी साफ हो जाती है, बहुत सारा, और आपका दिल भी हल्का हो जाएगा और आपका दिमाग भी हल्का हो जाएगा। रो लिया करो टाइम मिला करे तो, ठीक है। तो ये पंक्टम का काम है, इतना याद रहेगा। यही कारण है कि क्या हुआ कि रोते हुए नाक बहने लगती है, याद रहेगा ये सब।
इस वीडियो को यहीं रोकते हैं। इतने ही डिटेल से अभी रह गया है। आँख में एक ग्रंथि और है, उसका काम देखेंगे। इसके बाद श्वेत ग्रंथियों को देखेंगे जो पसीना बनाती हैं, उनके बारे में डिटेल से देखेंगे। फिर तैलीय ग्रंथियों को जो शरीर में तेल बनाती है उनके बारे में डिटेल्स देखेंगे, और खासकर स्तन ग्रंथियों को देखेंगे, स्तन ग्रंथियों के बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे। तो अभी इन सबको इसमें अध्ययन करेंगे तो वीडियो एक घंटे का हो जाएगा, ठीक है। तो उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं और इसको ध्यान से समझ लीजिएगा, आपके बहुत काम आने वाला है। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मन लगा के पढ़िए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। शेयर ज़रूर कर दिया करें।